एक लव्य श्रिंगवेरपुर के निशाद राज का पुत्र था। वहां के लोग मुख्य रूप से वनोपच पर निर्भर थे। एक बार निशाद राज ने देखा कि एक लव्य का धनुर विद्या के प्रती स्वभाविक आकर्शन था। इसलिए वह एक लव्य को गुरु द्रोनाचारी के पास ले गया, जो उस समय के सबसे अच्छे सिक्षक मानी जाते थे। एक लव्य की कहानी महाभारत में आती है। जब एक लव्य गुरु द्रोनाचारे से मिलने गया और उनसे अपना गुरु बनने का अनुरोद किया, तो गुरु द्रोनाचारे ने मना कर दिया। क्योंकि वह उस समय हस्तिनापुर के राजकुमारों के सिक्षक थे। लेकिन एक लव्य एक सर्वश्रेष्ट धनुर्धर बनना चाहता था। और उसने अकेले ही तिरंदाजी का अभ्यास जारी रखा। उसने गुरु द्रोनाचारे की एक मूर्ती बनाई और उस मूर्ती के सामने वह अभ्यास करने लगा। वह हमेशा गुरु द्रोनाचारे को अपना गुरु मानते थे। एक बार गुरु द्रोनाचारे और उनकी शात्र एक जंगल में अभ्यास कर रहे थे। और उन्होंने एक कुट्टे के भौकनी की आवाज सुनी, अचानक उन्होंने पाया कि कुट्टे ने भौकना बंद कर दिया है। वह इस बारे में सोच ही रहे थे कि उन्हें एक कुट्टा दिखाई दिया, जिसका मुँ तीरों से भरा हुआ था। कुट्टे के मुँ में कोई चोट नहीं आई थी, यह निश्चित रूप से एक सर्व श्रेष्ट धनुर्धर का काम था। वे उस धनुर्धर की तलाश करने लगे, जब उन्होंने एक लव्य को तिरंदाजी का अभ्यास करते हुए पाया, और गुरुद्रोनाचारे ने एक लव्य से पूछा, कि क्या उसने खुत्ते के मुँ को तीरों से भर दिया था। एक लव्य ने सकारात्मक उत्तर दिया और उन्होंने गुरुद्रोनाचारे को अपनी यात्रा के बारे में भी याद दिलाया। जब वे पांच वर्श के थे, तब वो गुरुद्रोनाचारे को अपना गुरु मानना चाहते थे। उन्होंने गुरुद्रोणाचारे को यह भी बताया कि उन्होंने गुरुद्रोणाचारे की एक मूर्ती को अपना गुरु बना कर उनके सामने अभ्यास किया था। गुरुद्रोणाचारे समझ गए कि एक लव्य अरजुन से बहतर धनोधर था। गुरुद्रोणाचारे अरजुन को दुनिया का सबसे अच्छा धनोधर बनाने के अपने वादे के बारे में सोचने लगे। इसलिए वह एक लव्य को तिरंदाजी के खेल से हटाना चाहते थ हैं। गुरुद्रोणाचारे ने एक लव्य से कहा कि वह अब गुरुदक्षिना चाहते हैं। और वह गुरुदक्षिना के रूप में एक लव्य का दाहिना अंगुठा चाहते हैं। दाहिने अंगुठे के बिना एक लव्य वही प्रभावी धनोधर नहीं रहा। इस तर यहां एक लव्य के साथ अन्याय करके द्रोणाचारे ने एक लव्य को प्रतियोगिता से हटा दिया एक लव्य के बारे में और अधिक चानने के लिए कृपया महा भारत पुरान और विश्नु पुरान पढ़े हिंदु धर्म के बारे में और अधिक चानने के लिए कृपया ग्यान कथा चैनल को सब्सक्राइब करे और अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो अपने परिवार और मित्रों के साथ शेर और लाइप अवश्य करें